नमस्कार स्वागते आप सभी का सीनी उसके इस भूलिटिन में मैं हूँ आपके साथ नंदिनी पाठक खर्बने देखेंगे विस्तार से उससे पहले नसर डालंगे इस वक्त की हेड्लाइस पर पूलिस ने तीन चोरों को पकड़ा शातरों से पूचताश करने के बाद चोरी का माल किया बरामत पूलिस पूचताश में चोरों ने कई घटनाओं का किया एक बार ताना इत्मा दुला श्वित्र में दुशकर्म के मामले में युप्ती ने दोशियों को बचा ने दोशों को फसाए जाने का पूलिस पर लगाया आरोप युप्ती का कहना नामजद युपों के खिलाफ तहरीर दी लेकिन पूलिस नहीं कर रही कारवाई पूलिस ने घर में घुसकर महलाओं के साथ किया बहद्रता पती पतनी के बीच हुए मामूली विवाद के चलते पूलिस ने रात खोदी घर में दविश्च हना चनेरा पूलिस ने चेकिंगे दोरान दो बाहन चुरों को दबोचा पकड़े गई शातिरों की निशान देही पर पूलिस ने चार एक्टिवा की बरामत और एसन अस्पताल से दर जनवर से अधिक फार्मसेस्टों का ट्रांसफर होने से मरीजों को करना पड़ रहा है परिशानियों का सामना ओपीडी में पहुंचे मरीजों को पर्चा बनमाने से लेकर दबा लेने तक हुई परिशानिया थाना एत्माद दौला शेत्र में दुशकर्म के मामले में युवती ने दोशियों को बचा निर्दोशों को फसाए जाने का रोप पुलिस पर लगाया है युवती का कहना है कि नामजद युवकों के खिलाफ तहरीर दी लेकिन पुलिस ने उनके खिलाफ रिपोर्ट दर्च नहीं की है थाना इत्माद दौला शेत्र में युवती के साथ दो युवकों ने दुशकर्म किया लेकिन पुलिस ने तहरीर के आधार पर मुकदमा दर्च ना कर दूसरे लड़कों को नामजद किया है थाना सिकंदर शेत्र की रहने वाली युवती को डरा धमका कर दो युवकों ने उसके साथ दुराचार किया विरोध करने पर तरह तरह की धमकिया दे गई युवती का अरोप है कि दो नामजद युवक गाड़ी में उसको डाल कर ले गए और उसकी इज़त के साथ खिलवार किया इस मामले में युवती ने नामजद तहरीर दी लेकिन पुलिस ने दोशियों को बचा दूसरे युवकों के खिलाफ मुकदमा दर्च कर लिया है युवती ने थाने में इसका विरोध किया लेकिन पुलिस कुछ भी सुनने को तयार नहीं है थाने में सुनवाई ना होने पर युवती परिजनों के साथ कलेक्टवेट SSP से शिकायत करने पहुंची युवती का कहना है कि दुशकर्म का विरोध करने पर युवकों ने उसे जान से मारने की धमकी दी और बदनाम करने की भी धमकी दी गए युवती का कहना है कि थाने की पुलिस दोशियों को गिरफतार करने के बजाए निर्दोशों को परिशान कर रही है सी नियूस के लिए उमेश शर्मा की रिपोर्ट थाना सया के इरादत नगर रोड पर अग्यात वाहन ने बाइक सवार युवक को रौन दिया बाइक सवार युवक की मौके पर ही मौत हो गई रागीरों ने घटना की जानकारी इलाकाई पुलिस को दी मौके पर पहुंची पुलिस ने मामले की जाच पड़ता अल्च शुरू कर दी है शहर में सड़क हाथसे दिन प्रते दिन बढ़ते जा रही हैं कई बार तेज रफतार इना हाथसों का कारन बनती है तो कई ब लोगों गिल्ला परवाहियों से ये सड़क हाथसे होते हैं रविवार देर शाम भी एक ऐसा ही सड़क हाथसा हुआ घटना थाना सईया के इरादत नगर रोट की है जहां अग्यात वाहन ने एक बाइक सवर युवक को रौन दिया बाइक सवर युवक की मौके पर ही मौत ह जा रहा है कि थाना सईया से इरादत नगर के लिए एक युवक बाइक पर जा रहा था तबी अग्यात वाहन ने बाइक सवर युवक को टक कर मार दी बाइक सवर युवक की इस सड़क हाथसे में दर्दनाक मौत हो गई आसपास इकठे हुए लोगों ने घटना की सूचना इलाकाई पुलिस को दी पुलिस ने मौके पर पहुँच कर शेव को कबजने मिलेकर पोस्ट मौटम के ले भिजवा दिया वहीं पुलिस का कहना है कि अभी तक युवक कि शिनाक्त नहीं हो सकी है पुलिस युवक किशिनाक्त के प्रयास कर रही है ब्यूर रिपोर्ट सी नियूस आगरा बगवान टोकिस चुराहे के पास किराय को लेकर हुए मामूली विवात पर ओटो चालकों ने सवारियों को बुरी तरह से मारा पीटा इस दोरान अफरत अफरी का माहौल पैदा हो गया बगवान टोकिस चुराहे के पास सरे रहा सवारियों की पिटाई होती रही और रहागिर तमाश बीन बने रहे कुछ लोगों ने बचाने का प्रियास किया तो उनको भी नहीं बक्षा गया सुचना मिलने पर पुलिस पहुची तब तक मार पीट करने वाले ओटो चालक भाग गये आटो चालक इस तरह आए दिन सवारियों से मार पीट करते हैं फिर भी पुलिस कारवाही नहीं कर रही बताया गया कि आटो चालक मोहंबत असलम रामबाग से सवारी लेकर आया था उसी समय किराय को लेकर हुए मामली विवात पर सवारियों पर हमना बोल दिया गया आटो में सीमिस सवारी बैट कर चलने के आदेश पुलिस के अधिकारें ने दिये है फिर भी चालक आटो में ठूस ठूस कर सवारी भरकर चलते हैं ऐसे चालकों पर भी पुलिस कारवाई नहीं कर रही है C News के लिए उमेश चर्मा की रिपोर्ट थाना शम्शवाद पुलिस ने घर में घुसकर महिलाओं के साथ मार पीठ ही नहीं की बलकि हर दर्जे की अभद्रिता की है पति पत्नी के बीच हुए मामुली विबात के चलते पुलिस ने रात को दबिश देकर तांडव मचाने का आरूप लगाया है गोपालपुरा में रहने वाले राजु का उसकी पत्नी राजकुमारी से मामली बात पर विवाद हो गया था पत्नी से विवाद होने पर राजु ने थाने पहुच कर शिकायत कर दी पुलिस की सक्रेता देखिये बड़े मामले को छोड़ कर गोपालपुरा में राजकुमारी को पकड़ने पहुच गई आरोप है कि शराप के नशे में दुद पुलिस कर्मियों ने राद 11 बचे घर में गुच कर राजु के लड़के प्रिशान को पकड़ लिया और थाने ले जाने लगे इसी बीच बचाने पहुचे राजकुमारी और अन्य महिलाओ के साथ बेरहमी से मार पिट की प्रिशान कि इसी तरह पुलिस के चंगुल से निकल गया इसके बाद पुलिस राजकुमारी को पकड़ कर थाने ले गई और मुकदमा दर्जकर दूसरे दिन जेल भेज दिया आरूप लगाया गया है कि मार पिट के दौरान पुलिस वाले राजकुमारी के कानों से कुंडल खीच कर ले गई है पूलिस लड़का बालपकड़े खेंच लिया दा खीचने के बाद लड़के ने का ता वह मुझे कपड़े तो पहनना बादू जी फुलिस वाल पुलिस वाले दो थे लोनों सराप पीए परिजनों का कहनाए कि पुलिस की इस हरकत के चलते राजकुमारी को एक दिन जेल की चार दिवारी के अंदर रहना पड़ा राजकुमारी के जेल से चूटने के बाद भी पुलिस घर में आका धमक्या दे रही है अप रादों पर अंकुष लगाने के बजाए पुलिस कर्मी पती पतनी के जगड़ों में जादा दिल्चस्पी ले रहे हैं पुलिस कर्मियों से परिशान परिवार के साथ गाउं की महिलाएं कलेक्टुड एससपी जोगेंदर कुमार सिंग से शिकायत करने पहुच गई पुलिस की वज़ा से परिवार बुरी तरह डरा हुआ है पुलिस वालों ने दिन का चैन और रात की नीन छील ली है पुलिस ने आगरा में डेरा डाल दिया है राजमंडी रेलवे स्टेशन पर युवक की लोकेशन मिलने पर वार्सूर थाने की पुलिस यहां खोच भी इनकर रही है बेटे की गायव होने पर परीजनों ने वार्सूर थाने में गुमशुद्गी लिखा दी उसी समय से परिवार की लोग युवक की इधर उथर तलाश करते फिर रहे हैं कुछ दिन पूर्व ट्रेन में सफर कर रहे रिष्टेदारों ने युवक को राजमंडी रेलवे इस्टेशन पर देखा इस वारे में रिष्टेदारों ने राजिंद्र के घरवालों को बताया आगरा में लोकेशन मिलने पर 36 गण में वारसूर थानी के कॉंस्टेवर श्रवन सिंग जुगेश पाठक युवक की तलाश में आगरा आ गए पर हमारा लड़का दिखा है साइद तो उनको ढूडने के लिए हमें साथ चाहिए तो उसी के तलाश में हम लोग आए हैं बारसू थानी से आए पुलिस कर्मी श्रवर सिंग जुगेश पाठक हरी परवत थाने पहुचे और युवक की लोकेशन राजमंडी रेलवे इस्टेशन के आसपास होना बताया पुलिस कर्मियों का कहना है कि हरी परवत थाने की पुलिस के साथ राजिंदर कुमार की तलाश की जा रही है रेलवे इस्टेशन बस स्टेंडों के साथ भीड़ भाड़ वाले बाजार में युवक को तलाशा जा रहा है 36 गंड से आई पुलिस युवक की फोटो के साथ अन्ने कागजात भी लेकर आई है जिसे युवक को पहचाना जा सके राजिंदर के लापता होने के बाद परिवार का बुरा हाल है सी नियूस के लिए उमेशरमा की रिपोट थाना अचिनेरा पुलिस ने चेकिंग के दौरान दो वाहन चोरों को दबोच लिया जबकि उनका एक साथी भागनी में सफल रहा पकड़े गई श्यातिरों की निशान देही पर पुलिस ने चार एक्टिवा बरामत की है थाना अचिनेरा पुलिस ने किरावली शेत्र में चेकिंग के दौरान दो वाहन चोरों को दबोच लिया जबकि एक पुलिस को चकमा दे कर भाग गया एसपी ग्रामीन पस्चमी रवी कुमार ने बताया कि अचिनेरा थाने की पुलिस अपरादियों की धर पकड़ के लिए चेकिंग कर रही थी उसी समय एक्टिवा पर आ रहे युवकों को रोकने का प्रयास किया पुलिस को देख एक्टिवा सवारों ने भागने का प्रयास किया लेकिन एक किशोर समय दो लोगों को दबोच लिया गया जबकि आलोक शर्मा निवासी पेट गली किरावली अचनेरा भागनी में सफल रहा पकड़े गई ग्यान सिंग निवासी अभुःपुरा अचनेरा से पुछताच करने के बाद पुलिस ने चोरी की पांच एक्टिवा बरामत कर ली है जबकि आलोक शर्मा पकड़े ग्यान सिंग के साथ एक किशोर को भी पकड़ा गया है पैसी के लालच में किशोर बाहन चोरी की घटनाओ को अंजाम दे रहा था आप इन्होंने वाहन चोर को पकड़ा है दो लोगों को पकड़ा गया है बेशिकली इन लोग इसमें से एक बाल अपचारी है नाबालिग है अता उसके बारे में कोई इन लोगों से चार स्कूटी बरामत की गई है और ये लोग किरावली चौकी छेतर में वहीं पे तहसील और उसके आसपास के दुकानों के आसपास से वहां चोरी किया करते हैं और फिर इधर उदर उसको बेज दिया करते हैं एसपी ग्रामिन पस्चमी रवी कुमार ने बताया कि चोरों का गैंग किरावली तहसील के अलावा आसपास के शेतर से वहां चोरी कर सस्ते दामों में बेच दिया करते थे चोर बरामत पांच एक्टिवा को बेचने की फिराक में थे इससे पहले चेकिंग के दौरान पुलिस के हत्ते चड़ गए पकडगे ग्यान सिंग का कहना है कि आलोक शर्मा मास्टर माइंड है पलक जपकते ही एक्टिवा और बाइक कोड़ा कर आराम से निकल जाते थे पुलिस फरार आलोक शर्मा की तलाश में दबिश दे रही है सीने उसके लिए उमेश शर्मा की ऐसन अस्पताल से दरजन भर से अधिक फार्मसिस्टों का ट्रांसफर होने से मरीजों को परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है सुवा ओपीडी में पहुंचे मरीजों को पर्चब बनवाने से लेकर दवा लेने तक परिशानिया हुई ऐसन अस्पताल से दरजन भर से अधिक फार्मसिस्ट के ट्रांसफर होने पर मरीजों को परिशानी का सामना करना पड़ रहा है ऐसन अस्पताल में 14 फार्मसिस्ट का ट्रांसफर विजनौर, अम्रोहा, बुलंद शहर, मुझफर नगर किया गया है इसमें फार्मसिस्टों के साथ चीफ फार्मसिस्ट भी शामिल है फार्मसिस्टों के तबादले होने के बाद अस्पताल में विवस्ताय अस्ट वियस्ट हो गई है पर्शवनवाने से लेकर दवा लेने तक मरीजों को परिशानी हो रही है OPD में चिक सकों को दिखाने पहुचे मरीजों को काउंटर पर दवा देने वाला कोई नहीं मिला काउंटर पर ट्रेनी फार्मसिस्ट बेटाल दिये गए है लेकिन ट्रेनी फार्मसिस्ट को दवा के बारे में कुछ भी जानकरी नहीं है इसके साथ ही तबादले के बाद एक-एक फार्मसिस्ट पर दो-तीन चगा के कारियों का बोश डाल दिया गया है फार्मसिस्टों का कहना है कि 14 फार्मसिस्ट का तबादला कर दिया गया है लेकिन उनके स्थान पर किसी भी फार्मसिस्ट को तैनाती नहीं दी गई है जिससे SNS प्रताल की OPD के साथ गायनिक मानसिक रोग विवाग में मरीजों को परिशानी हो रही है C News के लिए उमेच शर्मा की रिपोर्ट प्रधानमंत्री नरेंदर मोदी की ताकत का लोहा दुनिया मान चुकी है दुनिया के ताकतवर देश भी प्रधानमंत्री नरेंदर मोदी को ताकतवर मानते हैं भाजपाई कहते हैं इससे हर भारतवासी का सीना गर्व से चोड़ा हो गया है ये भारत के प्रत्यक नागर का स्वभाग है और उस मा की कोक से जो पैदा हुआ लाल जिसकी माता एक छोटी से कमरे में अपना जीवन निर्भन करती हो ऐसी माता को भी बार बार पढ़ाम है जिसको कोक से मोदी पदा हुआ है जिसने केवल अपने परवार का इतियास नहीं रचा केवल गुजरात की चिंता नहीं कि समपूर्ण भारत की चिंता करते हुए समपूर्ण बिस्ध में उसने ऐसा उजला किया कि उजले में केवल नेरन्द मोदी दिखता हो ने बड़ी सहबागी की बात है आज मोदी जी बिस्ध में नमबर बनके नेता के रूप में चुने गए है और विश्व में राज करने के लिए उन्होंने अपनी ख्याती जिस तरह से फेला ही है ऐसा लगता है कि देश के प्रदानमंत्री विश्व के प्रदानमंत्री बनने की यूजना बनने जा रही है अपना देश विश्व गुर्म बनेगा ऐसी प्रदानमंति जी की युजना है। बहुत बहवीत दिखता है। एसे में मोदी जी जैसे नित्रत की बहुत हावशकता है। उन्होंने ये स्युकार किया कि मोदी जी राष्ट के लिए देश के लिए बहुत दुनिया में बहुत बड़े नेता की रूप में उबरे। ये हमारे लिए बहुत हर्शका विश है कि मोदी जी ने हमें पूरे देश, पूरे वर्ड और सभी लोगों में नंबर वन बन कर। हमारे लोगों की सब पी चाती चोड़ी किये, बीजेपी के लोगों के और कारगरता में बहुत उश्चा है, सभी लोग उसी तरह से अपनी पार्टी को भी पूरे उत्तर प्रदेश में और हिंदुस्तान में आगे नंबर वन गणाने की कोशिश में लगे हुए। जिस तरीके से बिना अवकाश लिए राद दिन प्रदान मंत्री जी और उनके नेतरत में हम सब लोग जो महनत कर रहे हैं, उसको स्विकारिता मिली है, उनके दवारा देश की जनता के लिए, देश के हित के लिए, देश की रक्षा के लिए जिस तरीके से सहासिक नड़ने प्रतीक था कि देश के अंदर एक उत्साह का वातावरण है। प्रती जनता पार्टी ने प्रचंट जीत हासिल की उससे ब्रोधियों ने भी लुहा मानने लगी है। यहीं बज़ा है कि दुनिया में ताकत भर नेता की रूप में भारत के प्रान मंतिरी नरिन मोदी जी हो रहे है। अपने साथी अगल दुबे के साथ राकिश का नौजिया सी न्यूज आगरा। यहां रुकेंगे एक छोड़ा सा ब्रेक के लिए ब्रेक के बाद जल्द हाजर होंगे आप बने रहे हमारे साथ।